दोस्तो कहते हैं जोडियां उपर वाला बनाता है तो आज हम उपर वाले के बनाई हुई बैस जोडियों के बात करेंगे तो जो पहली सबसे बैस जोडिय है वो है शाहिद कपूर और मीरा राजपूत की इन्होंने 2015 में शादी की थी और ये जोडि एक दूसरे के साथ बहुत प्यारी लगती है और ये हमेशा लाइम लाइट में एक साथ नज़र आते हैं और जो दूसरी जोडि है वो है शारुक खान और गोरी खान की इनकी शादी को 30 साल हो गए है लेकिन आज भी देखो तो ऐसा लगता है जैसे न्यू कपल हो इसी कारण से इनको वोली वुड की बैस जोडि कहा जाता है शारुक खान और गोरी खान को देख के लगता है कि ये जोडि तो उपर वाले नहीं बनाई होगी आईए बढ़ते हैं हमारी अगली जोडि की तरफ जो अगली जोडि है वो है अक्षे कुमार और ट्विंकल खना की वोली वुड के खिलारी और उनकी खुबसरत वाइफ को कौन नहीं जानता जो एक दूसरे के साथ इतने अच्छे लगते हैं कि वोली वुड के नए कपल्स इनको देख के जल जाते हैं बल्कि कुछ एक्टर तो ऐसे हैं जिन्नों ने ये कहा हुआ है कि जोडि होत अक्षे कुमार और ट्विंकल खना जैसी हो इसके बाद अगली जोडी अजे देवगन और काजोल की है वोली वुड में इनकी जोडी सबसे जादा आदर्श कहे जानी वाली जोडी है क्योंकि इनकी जोडी में दश्कों को वो देखने को मिलता है जो किसी और जोडी में देखने को नहीं मिलता इनकी जोड़ी तो इतनी प्यारी है कि तोनों किसी भी अवोर्ड फंक्शन में एक साथ ही देखे जाते हैं जो अगली और लाज जोड़ी है वो है विक्की कोशल और कटीना कैप वोलीवुड में न्यूली कपल विक्की कोशल और कटीना कैप है इन में 5 साल का एज डिफरेंस है फिर भी इस जोड़ी में बेश उमार प्यार देखने को मिलता है ये हैं हमारे वोलीवुड की बैस जोड़ियां मानो या ना मानो ये वोलीवुड की सबसे बैस जोड़ियां और इन में से कौन सी जोड़ी आपको सबसे ज़ादा पसंद है आप अपनी राय कमेंट करके मुझे बताईएगा